हेलो फ्लेट्स मैं हूँ भावनकारगी तो एमेज़न से इस बार मैंने मंगाया है ये क्लॉच राइंग स्टेंड यानि के कपड़े सुखानी का जो स्टेंड होता है इस वीडियो में हम इसके अन्बॉक्सिंग और असेम्लिंग देखने वाले हैं वैसे मोस्ली लोगों के घर में ये पहले से अविलेवल होता है बट इसको मैंने अभी इसलिए पचिस किया है क्योंकि आज तक मुझे इसकी नीड नहीं हुई और अभी अभी हमने एक फ्लैट में शिफ्ट किया है तो यहां कपड़े सुखानी की थोड़ी से जगा कम है और मोस्ली फ्लैट में सेम प्रॉब्लम होती है और फिर जब चेयर टेबल या इधर उधर हम अपने गीले कपड़े सुखाते हैं फैलाते हैं तो उससे घर बहुत जादा मैसी लगता है इसलिए घर के गीले कपड़ों को मैनेज रखने के लिए यह क्लॉड ड्राइंग स्टेंड बहुत जरूरी हो जाता है इस तरह के से Esc अपर जाता है इसको एसेंबल मानेंर सेटिन गोत जाता है पूरificant एसको अपड़कर है च्रum पूरा इसके साथ यूजर मैन्वल दिया जाता है उसी पिक्चर को देख देखके में सारा अपना प्रोसेस यह को असेंबल करने का कर रही हूँ प्रेंट्स 10-15 मिनट के अंदर यह पूरा असेंबल हो जाता है प्लास्टिक और स्टेनलें स्टील के मटिरियल में यह आता है सिक्स हैंगिंग फ्रेम्स हैं इसमें जो की तीन दोनों साइट पे हैं बहुत ही स्मूद रोलिंग वील्स हैं इंडोर और आउट्डोर दोनों सब्सक्राइब हुए हैं मुझे जिसमें से ओनली 12 यूज हुए हैं नेटन बोल्ट को अभी मैं हाथ से ही फिक्स कर रही हूँ फिटिंग के लिए वैसे प्लास्ट यूज कर सकते हैं यूजर मैं मैं में मेंशन है यूज हैमर फर परफेक्ट फिटिंग फिलाल मैंने पूर पर भी खरीच सकते हैं वैली फर मनी प्रोड़क्ट है लाइट वेट है क्वालिटी बहुत अच्छी है और एनी सीजन के लिए तो बहुत ही बेस्ट प्रोड़क्ट है तो इस तरीके से लिए डोर से बहुत ही एजिली इन और आउट हो जाता है तो इसको आप अपने झाल झाल